जैसे ही आप लोग देखते होंगे कि जनवरी फरवरी का महीना आता है, हमारे देश में दो शब्द काफी चर्चा में आने लगते हैं। एक आपका economic survey है और दूसरा आप देखते हैं कि बजट है। तो आज हम लोग इन दोनों शब्दों के बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं, इनके बारे में हम लोग समझते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, खासकर आप लोग सिविल सर्विस, स्टेट PCS या वनडे एग्जाम की, तो आप देखते होंगे कि इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे और जो आने वाली क्लासें होंगी आपकी, उनमें हम लोग आर्थिक सर्वेक्षण के बारे में भी बात कर लेंगे, जो नया आर्थिक सर्वेक्षण है और जो नया बजट है उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। अभी केवल एक ओवरव्यू हम लोग इसके बारे में समझ रहे हैं। देखिए, अगर हम लोग economic survey की बात करें, आर्थिक सर्वेक्षण की बात करें, तो ये भारत का आर्थिक सर्वेक्षण वित्त मंत्रालय द्वारा जारी एक वार्षिक दस्तावेज होता है। सबसे पहले तो आप लोगों से यही क्वेश्चन पूछ लेगा कि आर्थिक सर्वेक्षण को जारी कौन करता है? वित्त मंत्रालय करता है। और इसे भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित डेटा का आधिकारिक और अद्यतन स्रोत माना जाता है। यह एक प्रकार की रिपोर्ट होती है जिसमें सरकार द्वारा पिछले एक वर्ष में अर्थव्यवस्था की स्थिति से संबंधित आंकड़े प्रस्तुत किए जाते हैं और साथ ही सरकार इसमें अर्थव्यवस्था के समक्ष मौजूद प्रमुख चुनौतियों का अनुमान लगाती है और उनके संभावित समाधान भी प्रस्तुत करती है। इसे मुख्य आर्थिक सलाहकार के मार्गदर्शन में आर्थिक मामलों के विभाग के अर्थशास्त्री विभाग द्वारा तैयार किया जाता है और इसे प्रयास संसद में केंद्रीय बजट पेश किए जाने से एक दिन पहले प्रस्तुत किया जाता है। और भारत में पहला आर्थिक सर्वेक्षण 1950-51 में प्रस्तुत किया गया था और 1964 तक इसे केंद्रीय बजट के साथ पेश किया जाता था और 1964 में इसे बजट से अलग कर दिया गया। अब सीधा सा आप लोग मतलब समझिए इसका कि मान लीजिए आप एक परिवार में रह रहे हैं, परिवार का उदाहरण दे रहा हूं तो आप लोग बड़े अच्छे से जोड़ पाएंगे। तो उस परिवार में आप देखते हैं कि एक आय भी होती होगी, फिर आप देखते होंगे कि खर्चा भी होता होगा। आप लोग पूरा बजट बना के चलते हैं ना परिवार का। या आप देखिए कहीं आप लोग शिक्षा के लिए, एजुकेशन के लिए किसी दूसरे शहर में रह रहे होंगे, आपके घर से आप देखते होंगे कि दस हजार रुपये आता है, फिर आप देखते होंगे कि आप देखते हैं कि उस दस हजार से कितना खर्च हो रहा है। हो सकता है कि आपका आठ हजार में काम चल जाए, हो सकता है कि बारह हजार खर्च हो जाए, तो वो आपका खर्च हो गया। और देखिए दस हजार से ज्यादा खर्च हुआ तो आपको घाटा रहा, कैसा रहा? घाटा हो गया, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे कि वो दस हजार आपको एक साल के लिए मिले हुए थे, अब दस हजार में कुछ नहीं होगा, लेकिन उदाहरण के लिए बता रहा हूं। तो उस दस हजार में आपने क्या-क्या उपलब्धियां देखी हैं, क्या-क्या उपलब्धियां पाई हैं, उसको आप लोग बजट, नए बजट मिलने से पहले आप लोग एक रिपोर्ट रखेंगे अपने परिवार के सामने कि हमने ये ये उपलब्धियां हासिल की हैं। तो उसी को आप लोग एक तरह से कहिए सरकार की जो पिछले साल की उपलब्धियां रहती हैं उसी को आप लोग आर्थिक सर्वेक्षण कहते हैं। और जैसे अभी वर्तमान की बात करें अगर हम लोग, तो देखिए 2023 आ चुका है, तो आप देखेंगे कि बाई दो हज़ार बाईस तेईस का आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किया गया है और 2023-24 के लिए बजट प्रस्तुत किया गया है। कहने का सीधा सा मतलब यह है कि आर्थिक सर्वेक्षण पिछले साल जो गुजर गया है उसके बारे में बात करता है और बजट आने वाले साल के लिए बात करता है। ठीक है, ये आपकी समझ में आ गया होगा। और जैसे आप देखें कि आपने देखा होगा 1 जनवरी को आपका बजट पेश किया जाता है, तो उसके एक दिन पहले आर्थिक सर्वेक्षण आ जाता है। वहीं अगर हम लोग बजट की बात करें तो आपको बता दूं कि बजट सरकार के व्यय, कर लगाने की योजना और अन्य लेने देनों जो अर्थव्यवस्था और नागरिकों के जीवन को प्रभावित करते हैं उसका ब्लू प्रिंट होता है। क्या होता है? ब्लू प्रिंट होता है। और भारतीय संविधान का अनुच्छेद अगर 112 आप देखेंगे तो एक विशिष्ट वित्तीय वर्ष के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है। और वित्त मंत्रालय में आर्थिक मामलों के विभाग का बजट प्रभाग बजट तैयार करने हेतु उत्तरदायी नोडल निकाय है। संविधान का आर्टिकल 112 आप लोग पढ़ते होंगे, तो इसमें बजट की बात नहीं की गई, बजट शब्द का उल्लेख नहीं किया गया है। इसमें आप देखते हैं कि वार्षिक वित्तीय विवरण की बात कही गई है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग बजट के घटक देखें तो आप देखें केंद्रीय बजट के मुख्यतः तीन घटक होते हैं। एक तो आप देखते हैं व्यय होता है, एक प्राप्तियां होती हैं, एक घाटा होता है। अब यहां भी आपके परिवार को ही और आपको ही रखता हूं और वही दस हजार का उदाहरण ले लेता हूं, उसकी जगह मैं, मैं मतलब उदाहरण बन जाता हूं। मान लीजिए मेरी इनकम दस हजार रुपये है और अगर खर्च हमारा बारह से पंद्रह हजार हो जाएगा तो क्या कहोगे आप लोग कि प्राप्तियां हुई थी, प्राप्त हुए थे दस हजार और व्यय यानी कि खर्च हुए हैं पंद्रह हजार, तो पांच हजार का हमें घाटा है। तो इस तीन घटक आप लोगों को देखने को मिलता है। एक आप देखते हैं खर्च, दूसरा प्राप्तियां, तीसरा घाटा। और परिभाषा के आधार पर व्यय, प्राप्तियों और घाटे के कई वर्गीकरण और संकेतक संकेतक भी हो सकते हैं, इन्हें भी देख लेते हैं। अगर हम व्यय की बात करें तो व्यय भी दो तरह का होता है।
देखिए, जैसा मैं मैं खर्च करूंगा तो मैं खर्च भी दो तरह से करूंगा। एक तो आप देखते हैं कि हम क्या करेंगे, पूंजीगत व्यय करेंगे। क्या करेंगे? पूंजीगत व्यय करेंगे, और संपत्ति और देनदारियों पर उनके प्रभाव के आधार पर। इसमें आप देखेंगे पूंजीगत व्यय एक टिकाऊ प्रकृति की संपत्ति का निर्माण करने या फिर आवर्ती देनदारियों को कम करने के उद्देश्य से किया जाता है। मान लीजिए उन दस हजार रुपये में मैंने कोई मोबाइल खरीद लिया, कोई लैपटॉप खरीद लिया, तो ये क्या रहेगा? पूंजीगत खर्च हुआ है हमारा। उसके बाद हमें कुछ मिला तो है, हमारे सामने रखा हुआ है। तो सरकार अगर नए स्कूलों का निर्माण कर रही है, नए अस्पतालों का निर्माण कर रही है, तो ये सब पूंजीगत व्यय के अंडर में आते हैं और वो नई संपत्तियों का निर्माण दिखता है वहां, ठीक है। या आप देखिए कि देनदारियों पर उनके प्रभाव का आधार भी, या यानी कि हम किसी से कर्ज लिए हुए थे तो हमने उसके कर्ज को भी चुका दिया, तो उसकी कम तो हुआ है ना, उसका अब हमें ऋण कम देना होगा ना, तो वो भी आपका किस में आता है? पूंजीगत व्यय में आता है। वहीं राजस्व व्यय की बात करें तो मैं कोई भी ऐसा व्यय शामिल होता है कि जो संपत्ति के निर्माण या देनदारियों को कम नहीं करता है। यानी कि आप देखिए, मैं मजदूरी दे रहा हूं किसी को, वेतन दे रहा हूं, या सब्सिडी या ब्याज भुगतान पर व्यय को आमतौर पर राजस्व व्यय के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, इससे डायरेक्ट कुछ नहीं मिलता है, लेकिन सब्सिडी से क्या मिलता है सरकार को? कुछ नहीं मिलता है। अगर आप कहें वोट मिलता है तो ये अलग बात हो जाती है, मजदूरी दे रहे हैं, वेतन दे रहे हैं, तो डायरेक्ट उससे कोई नहीं बन रहा है। हाँ, ये अलग बात है कि आप देखते हैं कि वो क्या हो रहा है कि उससे उसने कुछ सेवाएं दी होंगी, तब आपने उसे मजदूरी या फिर आपने वेतन दिया है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। विभिन्न क्षेत्रों को प्रभावित करने के आधार पर अगर आप देखें तो इसमें आप देखेंगे व्यय को सामान्य सेवाओं और आर्थिक सेवाओं और सामाजिक सेवाओं या फिर सहायता, अनुदान या योगदान में वर्गीकृत किया जाता है। आर्थिक और सामाजिक सेवाओं पर व्यय के योग से विकास व्यय का निर्माण होता है। आर्थिक सेवाओं में परिवहन हो गया, संचार हो गया, ग्रामीण विकास, कृषि और संबंधित क्षेत्रों पर व्यय शामिल होता है। इन पर खर्च किया गया आर्थिक सेवाओं पर खर्च होता है। शिक्षा या स्वास्थ्य सहित सामाजिक क्षेत्र पर व्यय को सामाजिक सेवाओं के रूप में वर्गीकृत किया जाता है कि जो शिक्षा पर या आपके स्वास्थ्य पर जो खर्च किया जा रहा है उसे सामाजिक सेवाओं के रूप में शामिल किया जाता है। और इसी प्रकार परिसंपत्ति निर्माण या देयता में कमी पर इसके प्रभाव के आधार पर विकास व्यय को आगे राजस्व और पूंजीगत व्यय के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। इसमें अगर हम लोग प्राप्तियों की बात करें तो सरकार की प्राप्तियों के प्राप्तियों के तीन घटक होते हैं, राजस्व प्राप्तियां, गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियां और ऋण सर्जन पूंजी प्राप्तियां।
राजस्व प्राप्तियों में ऐसी रसीदें शामिल रहती हैं जो देनदारियों में वृद्धि से जुड़ी नहीं होती हैं और इसमें करों या गैर कर स्रोतों से राजस्व भी शामिल होता है। तो ये आप याद रखिए, राजस्व प्राप्तियों में आप जो टैक्स देखते हैं, आप देखते हैं कि या गैर स्रोतों से जो राजस्व प्राप्त होता है तो उसे शामिल किया जाता है। इसे हमें किसी को वापस नहीं देना होता है। जो जैसे आयकर या और भी आपका टैक्स आ रहा है तो वो क्या वापसी किसी को लौटाना है? किसी को नहीं लौटाना है। गैर ऋण प्राप्तियों में देखें तो पूंजीगत प्राप्तियों का हिस्सा जो अतिरिक्त देनदारियाँ उत्पन्न नहीं करती है, ऋण की वसूली, विनिवेश से प्राप्त आय को भी आप लोग गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियाँ माना जाएगा, क्योंकि इन स्रोतों से राजस्व उत्पन्न करने से देनदारियाँ और भविष्य की भुगतान प्रतिबद्धताओं में सीधे वृद्धि नहीं होती है। राजस्व प्राप्तियों में जैसे आपका किसी के ऊपर ऋण, किसी के पास पैसा डला हुआ है, अगर वो प्राप्त होते हैं तो वो राजस्व प्राप्तियों में शामिल होगा, ठीक है। ऋण सृजन पूंजी प्राप्तियाँ वे होती हैं जिनमें सरकार की उच्च देनदारियों और भविष्य की भुगतान प्रतिबद्धताएँ शामिल होती हैं। वहीं अगर आप लोग राजकोषीय घाटा की बात करें, ये शब्द भी काफी चर्चा में रहता है, तो परिभाषित रूप से राजकोषीय घाटा कुल व्यय और इसमें राजस्व प्राप्तियाँ गैर ऋण प्राप्तियों के योग के बीच का अंतर होता है। यह दर्शाता है कि सरकार शुद्ध रूप से कितना खर्च कर रही है। कहने का ये मतलब फिर से है कि राजस्व राजकोषीय घाटा, कहने का ये तात्पर्य है कि इसमें कितनी प्राप्तियाँ हुई हैं, राजस्व प्राप्तियाँ हुई हैं और गैर गैर ऋण प्राप्तियाँ हुई हैं और उसमें से कितना खर्च हुआ है। खर्च अगर उससे प्राप्तियों से ज्यादा है तो राजकोषीय घाटा होगा। और चूँकि सकारात्मक राजकोषीय घाटा राजस्व और गैर ऋण प्राप्तियों से अधिक व्यय की मात्रा को दर्शाता है, इसलिए इसे ऋण सृजन पूंजी प्राप्ति द्वारा वित्त पोषित करने की आवश्यकता होती है। अब इसकी भरपाई क्या करेंगे? मान लीजिए कि आपका आय से ज्यादा खर्च हो रहा है तो आप फिर किसी से उधार लेंगे, तो उसी की बात हो रही है। प्राथमिक घाटा क्या होता है? प्राथमिक घाटा राजकोषीय घाटे और ब्याज भुगतान के बीच का अंतर होता है। राजस्व घाटा क्या होता है? राज, राजस्व घाटा राजकोषीय घाटे से पूंजीगत व्यय घटाकर निकाला जाता है। ये छोटे-छोटे शब्द हैं और इसीलिए कहा जाता है कि आप लोग इकोनॉमी को जरूर पढ़ा करिएगा, अर्थव्यवस्था को जरूर पढ़ा करिएगा और खासकर आप लोग NCERT किताबें जरूर पढ़ा करिएगा। एक एक शब्द के बारे में वहां आप लोगों को मालूम चलता है, समझ में आता है। अर्थव्यवस्था पर बजट के प्रभाव अगर हम लोग देखें निहितार्थ, तो सभी सरकारी व्यय अर्थव्यवस्था में कुल मांग को उत्पन्न करते हैं, क्योंकि इसमें सरकारी क्षेत्र द्वारा निजी वस्तुओं और सेवाओं की खरीद शामिल होती है। सभी कर और गैर कर राजस्व निजी क्षेत्र की शुद्ध आय को कम करते हैं और इससे निजी और कुल मांग में कमी आती है। लेकिन असाधारण परिस्थितियों को छोड़कर सकल घरेलू उत्पाद राजस्व प्राप्तियाँ व्यय में सामान्य सामान्यतः समय के साथ वृद्धि की प्रवृत्ति देखी जाती है और इसी प्रकार व्यय और प्राप्तियों के निरपेक्ष मूल्य की प्रवृत्ति का बजट के सार्थक विश्लेषण हेतु बहुत कम उपयोग होता है।
व्यय और राजस्व की प्रवृत्ति का विश्लेषण या तो सकल घरेलू उत्पाद द्वारा किया जाता है या फिर मुद्रास्फीति दर के लिए लेखांकन के बाद विकास दर के रूप में किया जाता है। व्यय जीडीपी अनुपात में कमी या राजस्व प्राप्ति जीडीपी अनुपात में वृद्धि सकल मांग को कम करने के लिए सरकार की नीति को इंगित करती है। ये बार बार आप लोग जीडीपी सुन रहे हैं तो इसके बारे में आपको बता देता हूं कि जीडीपी होता क्या है। जीडीपी क्या है? तो जीडीपी को आप लोग सकल घरेलू उत्पाद भी कहते हैं। ये किसी देश की सीमाओं के भीतर एक विशिष्ट समय अवधि में आमतौर पर एक साल लिया जाता है। इसमें उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य को दर्शाता है आपका जीडीपी। और इसी प्रकार राजकोषीय घाटा जीडीपी अनुपात और प्राथमिक घाटा जीडीपी अनुपात में कमी और वृद्धि सरकार की मांग को कम करने की नीति को इंगित करती है। और चूंकि व्यय और राजस्व के विभिन्न घटकों का विभिन्न वर्गों व सामाजिक समूहों की आय पर अलग-अलग प्रभाव हो सकता है, बजट का आय वितरण पर भी प्रभाव पड़ता है। और उदाहरण के लिए आप देखेंगे कि रोजगार गारंटी योजनाओं या खाद्य सब्सिडी जैसे राजस्व व्यय सीधे गरीबों की आय को बढ़ा सकते हैं। कॉरपोरेट टैक्स में छूट कॉरपोरेट आय को सीधे या सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। इसमें आप देखें राजकोषीय नियम और नीति पर प्रभाव, तो राजकोषीय नियम विशिष्ट नीति लक्ष्य प्रदान करते हैं जिनका आधार, जिनके आधार पर राजकोषीय नीति बनाई जाती है। विभिन्न नीतिगत साधनों का उपयोग करके नीतिगत लक्ष्यों को पूरा किया जा सकता है और ऐसा कोई विशिष्ट वित्तीय नियम मौजूद नहीं है जो सभी देशों पर लागू हो, बल्कि नीति के लक्ष्य आर्थिक सिद्धांत की प्रकृति के प्रति संवेदनशील होते हैं और एक अर्थव्यवस्था की विशिष्टता पर निर्भर करते हैं। और राजकोषीय नीति का तात्पर्य आर्थिक स्थितियां, स्थितियों विशेष रूप से व्यापक आर्थिक स्थितियों को प्रभावित करने के लिए सरकारी खर्च और कर नीतियों के उपयोग से है, और जिसमें वस्तुओं और सेवाओं की कुल मांग, रोजगार, मुद्रास्फीति और आर्थिक विकास शामिल होते हैं। भारत का मामला अगर आप देखें तो इसका, इसका वर्तमान वित्तीय नियम एन के सिंह समिति की रिपोर्ट 2016 में स्थापित द्वारा निर्देशित है और असाधारण अवधि के तहत कुछ विचलन की अनुमति के साथ अनुमति के साथ इसमें तीन नीति लक्ष्य हैं: ऋण जीडीपी अनुपात, राजकोषीय घाटा जीडीपी अनुपात और राजस्व घाटा जीडीपी अनुपात का एक विशेष स्तर बनाया जाता है। और यद्यपि व्यय और राजस्व प्राप्तियां दोनों संभावित रूप से राजकोषीय नियम के विशिष्ट समूह को पूरा करने के लिए नीतिगत साधनों के रूप में कार्य करते हैं और मौजूदा नीति ढांचे के भीतर कर दरें अर्थव्यवस्था की व्यय आवश्यकता से स्वतंत्र निर्धारित की जाती हैं। और संस्थागत ढांचे में यह मुख्य रूप से वह व्यय है जिसे दिए गए कर अनुपातों पर राजकोषीय नियमों को पूरा करने हेतु समायोजित किया जाता है।
चलिए, तो इन दोनों शब्दों के बारे में आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है। और अब जो आंकड़े रहेंगे आपके, चाहे आर्थिक सर्वेक्षण के हों, यानी कि 2022-23 के आर्थिक सर्वेक्षण economic survey हो, या फिर आपका बजट 2023 किसके लिए, 2023-24 के लिए हो, उनके आंकड़े हम लोग जरूर देखेंगे अगली क्लासों में, ठीक है। कोई आपका सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग नीचे जरूर बताइएगा।